तो अब हम लोग देखेंगे Operations on Array, कि array के साथ हम लोग क्या-क्या कर सकते हैं। ठीक है, तो हमारे पास एक array है बुक नाम का, ठीक है, इसमें चार एलिमेंट है और हमने वो array को डिस्प्ले करा रखा है पूरा का पूरा कंसोल पे। ठीक है, तो वो मैं अभी आपको दिखा देता हूँ। ठीक है, ये रहा array आ गया हमारे पास, चार चीजें दिख रही हैं। अब हम लोग क्या करते हैं कि पहली चीज, अगर मैं इस array का लेंथ जानना चाहता हूं, मतलब कि इस array में कितना एलिमेंट है ये जानना चाहता हूं, तो वो कैसे जानूंगा? तो उसके लिए हम लोग क्या लिखते हैं, यहाँ पे स्ट्रिंग जैसा ही करते हैं हम लोग काम, बस यहाँ पे डॉट लगाते हैं और लिखते हैं L E N G T H, मतलब जो array है उसका नाम लिखो और डॉट लेंथ लगा दो। तो उससे क्या होगा कि आपको इसका लेंथ पता चल जाएगा। अब यहाँ पे क्या आएगा, लेंथ फोर, क्योंकि चार एलिमेंट है इसमें, तो हमारे पास फोर आ गया। ठीक है, अब जो सेकेंड बात है वो कि अगर मैं इसके बाद कंप्यूटर साइंस के बाद कुछ और ऐड करना चाहता हूं, मान लो हिंदी ऐड करना चाहता हूं, ठीक है, हिंदी का बुक है तो उसको ऐड करना चाहता हूं कंप्यूटर साइंस के बाद, मतलब array के सबसे लास्ट एलिमेंट में अगर मैं कुछ ऐड करना चाहता हूं तो कैसे करेंगे? तो उसके लिए हम लोग क्या कर सकते हैं, हम लोग यहाँ पे टाइप करेंगे पहले उस array का नाम बुक और डॉट, और उसके बाद हमारे पास एक फंक्शन होता है जिसका नाम होता है पुश। तो आपको टाइप करना है पी यू एस एच पुश, और क्योंकि ये फंक्शन है पेरेंथेसिस और सेमीकोलन लगा दो, और उसके बीच में आप जो भी पास करना चाहते हो कर दो। तो हमें पास क्या करना है, हिंदी, तो हमने हिंदी पास कर दिया। अब अगर मैं बुक्स डॉट लेंथ को हटा के बुक कर देता हूं सिर्फ, तो हमारे पास array दिखेगा। array में हम देखते हैं कि कंप्यूटर साइंस के बाद हिंदी ऐड हुआ या नहीं। तो हम लोग इसको रिफ्रेश करते हैं, आप देखो पांच एलिमेंट हो चुका है और कंप्यूटर साइंस के बाद हिंदी ऐड हो चुका है। तो आप समझ गए होंगे कि किस तरीके से हम लोग array के आखिर में जो सबसे लास्ट एलिमेंट है उसके बाद कैसे ऐड कर सकते हैं एक नया एलिमेंट। अब हम लोग जो दूसरा काम हम लोग सीखने वाले हैं वो ये है कि सबसे पहला एलिमेंट कैसे करें हम लोग, समझ रहे हो कि मतलब हम लोग यहां पे ऐड करना चाहते हैं, मैथ से पहले हिंदी ऐड करना चाहते हैं, तो कैसे करेंगे? तो हमारे पास कुछ नहीं करना है, इस ये जो पुश फंक्शन है उसको हम लोग बस क्या कर देंगे, अनशिफ्ट, अनशिफ्ट कर देंगे। ठीक है, तो ये देखो मैं यहाँ पे लिखता हूं अनशिफ्ट, बस सॉरी यहाँ पे मैंने एट कर दिया, अनशिफ्ट हो गया। अब देखो अब क्या होगा, अब अगर मैं रिफ्रेश करता हूं तो हिंदी पहले आ गया और उसके बाद मैथ फिजिक्स जो बायो था। मतलब जो अगर हम पहले ऐड करना चाहते हैं, सबसे पहला एलिमेंट में ऐड करना चाहते हैं तो हमें अनशिफ्ट यूज करना पड़ेगा, सबसे ला आखिर में ऐड करना चाहते हैं तो पुश करना पड़ेगा।
ठीक है। अब दूसरी चीज कि अगर इसी तरीके से हमें एलिमेंट हटाना है तो हम क्या करेंगे, तो एलिमेंट हटाना है आखिरी से, मतलब कंप्यूटर साइंस को हम हटाना चाहते हैं तो हमें एक फंक्शन आता है जिसका नाम होता है पॉप। तो बस आप पॉप लिखोगे तो जो आखिरी एलिमेंट है वो हट जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखो क्या होगा, अब मैं अगर यहाँ पे रिफ्रेश करता हूँ तो यहाँ से कंप्यूटर साइंस हट गया, सिर्फ बायो बचा है। अब देखो अगर मैं एक और बार पॉप यूज करता हूँ, दो बार पॉप यूज करता हूँ तो दो एलिमेंट हट जाएगा। पहले वाला पॉप क्या करेगा, कंप्यूटर साइंस हटाएगा, दूसरे वाला पॉप क्या करेगा, बायो हटाएगा। अब यहाँ बच जाएगा सिर्फ दो चीज, मैथ और फिजिक्स। तो अब देखो अगर मैं यहाँ पे रिफ्रेश करता हूँ तो क्या होगा, सिर्फ मैथ और फिजिक्स बच गया, ठीक है। तो जितने बार आप पॉप यूज करोगे उतने बार आखिरी से हटता जाएगा एलिमेंट। अब इसी तरीके से अगर बिगिनिंग से हटाना है तो क्या करेंगे हम लोग, तो बिगिनिंग से हटाने का क्या हमारे पास फंक्शन है, उसका नाम है शिफ्ट, ठीक है, S H I F T, shift. तो क्या होगा, अब यहाँ पे देखो मैथ हट जाएगा। अगर मैं यहाँ रिफ्रेश करूंगा तो देखो मैथ हट गया, फिजिक्स, बायो, कंप्यूटर साइंस। इसी तरीके से अगर दो बार शिफ्ट यूज करूंगा तो फिजिक्स भी हट जाएगा, ठीक है। तो आपको समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से हम लोग एलिमेंट को ऐड कर सकते हैं और डिलीट कर सकते हैं, या तो फ्रंट से या तो एंड से। अब जो नेक्स्ट हम लोग देखते हैं वो है कि मान लो मुझे को-, कोई भी चीज इसमें से एलिमेंट हटाना है तो वो कैसे हटाएंगे। अभी तक तो हमने आगे और पीछे से हटाना सीखा है, ठीक है। अब अगर मान लो बीच में हटाना है, मुझे फिजिक्स हटाना है तो कैसे हटाएंगे, तो उसके लिए हमारे पास एक फंक्शन होता है splice, S P L I C E, ये देखो S P L I C E. अब इसमें दो पैरामीटर पास होता है, ठीक है। पहला पैरामीटर ये बताता है कि कौन से पोजीशन से हटाना है, ठीक है। तो मुझे मान लो फिजिक्स से हटाना है, तो यहाँ इसका पोजीशन क्या है, वन है फिजिक्स का, क्योंकि मैथ जीरो है फिजिक्स वन है, तो मैंने देख लिया कि वन नंबर पोजीशन से हटाना है। और उस सेकंड चीज ये पूछता है कि कितने एलिमेंट हटाना है। अगर मैं वन लिखूंगा तो सिर्फ फिजिक्स हटेगा, टू लिखूंगा तो बायो भी हट जाएगा, थ्री लिखूंगा तो कंप्यूटर साइंस भी हट जाएगा, ठीक है। तो पहला ये बताता है कि कौन से पोजीशन से काम करना स्टार्ट करना है, मतलब हटाना स्टार्ट करना है, और दूसरा ये बताता है कि कितना एलिमेंट हटाना है। तो पहले मैं वन ही हटाता हूँ, ठीक है। तो वन से वन एलिमेंट हटाना है, तो वन कौन सा है, फिजिक्स है, तो हटेगा कौन अभी, सिर्फ फिजिक्स हटेगा, क्योंकि एक ही एलिमेंट हटाना है। तो अब देखो अब क्या होगा, अगर मैं रिफ्रेश करता हूं तो सिर्फ तीन आया, math, bio, computer science, physics हट चुका है। अब मैं यहां पे अगर दूं कि दो एलिमेंट हटाओ तो क्या होगा, तो अब हट जाएगा फिजिक्स और बायो दोनों हट जाएगा, सिर्फ मैथ और कंप्यूटर साइंस बचेगा। ये देखो बच गया। अब अगर मैं यहां पे कर दूं कि दो दूसरा, अ, अ, प्लेस, मतलब पोजीशन टू से, तो मैथ और फिजिक्स जीरो और वन है, अब ये बायो से काम करना स्टार्ट करेगा और ये दोनों हटा देगा। ये देखो अगर मैं यहाँ रिफ्रेश करूं तो सिर्फ मैथ और फिजिक्स आया है, क्योंकि पोजीशन नंबर टू से बायो है और कितने एलिमेंट हटाने थे, दो, तो दो हटा दिया। अब अगर मुझे सिर्फ बायो हटाना था तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे सिर्फ वन लिखूंगा, अब देखना सिर्फ और सिर्फ बायो हट जाएगा। ये देखो बायो हट गया। तो इस तरीके से आप कोई किसी भी एलिमेंट को हटा सकते हो स्प्लाइस फंक्शन को यूज करके। अच्छा, अब हम लोग बात करते हैं कि पूरा का पूरा फं-, अ, जो ये है ना array, उसको ही एम्प्टी करना है। तो एम्प्टी करने का दो तरीका होता है। पहला, आप क्या करो कि उस array का नाम लिखो बुक, और इक्वल टू करके ब्लैंक कर दो array को, मतलब जो स्क्वायर ब्रैकेट है उसके बीच में कुछ मत डालो, बस ऐसे लिख दो। तो अब क्या हो जाएगा, अब देखना बुक एम्प्टी हो जाएगा, इसमें जीरो एलिमेंट हो जाएगा। मैं यहाँ रिफ्रेश करता हूँ, देखो ये एम्प्टी हो गया, इसमें कोई भी एलिमेंट नहीं है, नहीं है ना। और दूसरा तरीका क्या होता है कि आपको क्या करना है, यहाँ पे लिखना है book dot length equal to zero, ठीक है, मतलब कि उसका लेंथ जीरो कर दो, मतलब उसके एलिमेंट का अंदर एलिमेंट सारा हटा दो। अब देखो अब भी बात बराबर ही होगा, देखो मैं रिफ्रेश करता हूं, अभी ब्लैंक हो गया। तो दो तरीका होता है array को एम्प्टी करने का, ठीक है। अच्छा ये तो हो गया। अब मान लो कि मैं चाहता हूं कि बहुत बड़ा array है, मुझे पता नहीं है खुद से, तो मैं चाहता हूं कि बायो का पोजीशन क्या है ये मुझे बताओ, ठीक है। मैं ये जानना चाहता हूं कि बायो का पोजीशन क्या है, तो मैं यहां पे क्या लिखूंगा, हमारे पास वही फंक्शन फिर से आता है इंडेक्स ऑफ, ठीक है। तो मान लो मैं यहां पे एक वेरिएबल बनाता हूं लेट पोजीशन और इक्वल टू, अब मैं यहां पे क्या लूंगा, array का नाम लूंगा book dot index of, dot index of, और यहां पे मैं पास करूंगा कि किस चीज को मैं ढूंढ रहा हूं, मैं ढूंढ रहा हूं बायो, ठीक है। तो मैं यहां पे डाल देता हूं बायो। अब देखो अब मैं इस पोजीशन को आउटपुट करूंगा तो हमारे पास क्या आएगा, जीरो वन टू, बायो मतलब टू में है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे पोजीशन को आउटपुट कर, सॉरी मैं यहाँ पे पोजीशन को आउटपुट करता हूँ, पोजीशन। अब देखो अगर मैं अब यहाँ पे रिफ्रेश करूंगा तो क्या आएगा हमारे पास टू, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोग पोजीशन जान सकते हैं। अच्छा अब जब array इतना हम लोग देख चुके हैं तो आपको पता चल गया होगा कि कुछ कुछ ये स्ट्रिंग जैसा मैच कर रहा था। तो अब देखो अब उस समय हम लोग array नहीं जानते थे इसलिए मैंने एक्सप्लेन नहीं किया था, बट अब स्ट्रिंग के बारे में एक चीज नोट करो, लेंथ भी सेम काम करता है, इंडेक्स ऑफ भी सेम काम करता है। तो जो स्ट्रिंग है वो एक्चुअल में कैरेक्टर का array है, समझ में आया? स्ट्रिंग जो होता है वो कैरेक्टर का एक array होता है, इसीलिए हम लोग उसका इंडेक्स ऑफ और पर्टिकुलर कैरेक्टर भी याद है array से फाइंड करते थे, array जैसा ही कि स्क्वायर ब्रैकेट लगाते थे और जीरो या फाइव लिख देते थे तो ई ए ऐसा एक एक कैरेक्टर आता था। तो एक बात याद रखना, स्ट्रिंग जो होता है वो है array ऑफ कैरेक्टर्स, उसको हम लोग स्ट्रिंग बोलते हैं, इसीलिए array का सारा फंक्शन उस पर स्ट्रिंग पे काम करता है, ठीक है। अब हम लोग जो नेक्स्ट चीज देखेंगे वो देखेंगे कि एक नॉर्मल जो वेरिएबल है, ठीक है, और एक array दोनों डिक्लेयर सेम तरीके से हो रहा है, ठीक है। अगर हम लोग यहाँ पे चाहते तो यहाँ पे ये भी तो कर सकते थे, let book equal to math.
अब देखो अगर मैं अभी यहाँ पे मैं इसको हटा देता हूँ पोजीशन को, ठीक है, अभी इसको कंसोल डॉट लॉग को ब्लैंक कर देते हैं यहाँ। अभी देखो अब पहला वाला जो बुक है हमारा वो क्या है, वो एक array है, और दूसरा वाला क्या है, एक वेरिएबल है। दोनों को डिक्लेयर करने का तरीका तो ऑलमोस्ट सेम था ना, कुछ यहाँ पे तो हमने अलग नहीं लिखा, दोनों में लेट ही लिखा है, लेट बुक लेट बुक। तो अब अगर आपको जानना है कि ये वेरिएबल जो है बुक, जो नाम है बुक, वो array है या नहीं है, तो वो कैसे चेक करते हैं? तो उसका चेक करने के लिए हमारे पास एक, एक और फंक्शन होता है जिसको हम लोग बोलते हैं array डॉट इज array, ठीक है। तो आपको यहाँ पे लिखना है A capital A double R A Y array dot is array, ये एक फंक्शन है, ठीक है, और इसमें पैरेंथेसिस में आप पास करो उसका नाम। तो अभी हम लोग क्या पास करेंगे, बुक। और देखो अभी दोनों तो हम सेम डिक्लेयर नहीं कर सकते, तो हम एक को कमेंट कर देते हैं। तो हम पहले array वाले को ही कमेंट कर देते हैं। तो अब देखो अब हमें पता है कि बुक क्या है, एक वेरिएबल है। तो यहाँ पे क्या रिटर्न होगा, फॉल्स रिटर्न होगा। क्यों? क्योंकि हम चेक कर रहे हैं कि क्या बुक array है, तो वो कहेगा कि नहीं, नहीं है array, क्योंकि अभी तो वो वेरिएबल है। तो अब मैं रिफ्रेश करूंगा तो यहाँ पे क्या आउटपुट होगा, फॉल्स आ गया। और यही अगर मैं इसको कमेंट कर देता हूं और इसको रखता हूं array को, तो अब क्या रिटर्न होगा, अब रिटर्न होगा ट्रू। तो अब देखो ट्रू आ गया। तो इस तरीके से हम ये जान सकते हैं कि कोई भी वेरिएबल है या फिर array है वो लिटरल, ठीक है। अब जो नेक्स्ट चीज मैं आपको बताने जा रहा हूं उसके लिए मैं इस array को कमेंट कर देता हूं और इसके नीचे एक टेक्स्ट लेते हैं, लेट टेक्स्ट इक्वल टू। अब देखो हमारे पास एक टेक्स्ट है। अब अगर मैं चाहता हूं कि इसका एक एक वर्ड array में कन्वर्ट हो जाए, मतलब कि एक array बन जाए और उसमें एक एक एलिमेंट में एक एक वर्ड स्टोर हो जाए, दिस एक अलग एलिमेंट में हो जाए, इज एक अलग एलिमेंट में हो जाए, ए एक अलग एलिमेंट में हो जाए, रैंडम एक अलग एलिमेंट में हो जाए, टेक्स्ट एक अलग एलिमेंट में हो जाए, तो ये काम हम लोग कैसे कर सकते हैं? तो इसके लिए हमारे पास एक फंक्शन होता है स्प्लिट, ठीक है। अब ये मैं यहाँ पे एक और बनाता हूँ फंक्शन वेरिएबल, उसका नाम रख देते हैं हम लोग word array, word array, word array, ठीक है, और इक्वल टू। अब ये array है, ठीक है। तो अब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे टाइप करेंगे कि कौन से स्ट्रिंग को स्प्लिट करना है, तो टेक्स्ट को हमें करना है, और हमारे पास फंक्शन का नाम क्या है, split, S P L I T, मतलब स्प्लिट का मतलब ही होता है कि तोड़ना, ठीक है। तो अब देखो इसको हम लोग तोड़ते हैं, स्प्लिट करते हैं। तो स्प्लिट करेंगे कैसे, तो हम लोग यहाँ पे एक पैरामीटर पास करते हैं। पैरामीटर क्या पास करते हैं कि स्प्लिट किस चीज से करना है, तो हमें एक्चुअल में वर्ड करना है, तो वर्ड कैसे डिफ्रेंशिएट होता है इंग्लिश लैंग्वेज में ये बताओ।
वो एक स्पेस दिया जाता है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक स्पेस दे देंगे कि जहां पे भी आपको स्पेस मिलता है वहां से स्प्लिट कर दो, अलग-अलग कर दो चीजों को, ठीक है। तो अब देखो, अब ये एक array बन के स्टोर हो चुका है। तो अगर मैं इसको आउटपुट करूंगा कंसोल डॉट लॉग पे, तो आप देखो हमारे पास एक array बन के आएगा जिसमें एक एक वर्ड अलग-अलग स्टोर हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखते हैं हम लोग कंसोल में कि क्या ऐसा हुआ। तो मैं रिफ्रेश करता हूं, अब देखो एक अलग-अलग वर्ड में आ गया, दिस अलग आ गया, इज अलग आ गया, ए अलग आ गया, रैंडम अलग आ गया, टेक्स्ट अलग आ गया, ए ये देखो एक array बन गया है, देखो बना। अब इसी चीज को मैं एक और एग्जांपल दे देता हूं ताकि और भी अच्छे से एक्सप्लेन हो जाए आपको। अगर मैं यहाँ पे एस से एक्सप्लिट करूं तो यहाँ पे मुझे क्या करना पड़ेगा, एस मैं लिख देता हूं, ठीक है। अभी तक मैंने ब्लैंक स्पेस दिया था इसलिए वर्ड अलग-अलग हुआ था। अब मैं एस लिख रहा हूं तो एस लिखते हैं क्या होगा कि एस से पहले वाला इधर अलग हो जाएगा, वो एस के बाद वाला अलग हो जाएगा। मतलब हर एक जहां जहां पे एस मिलेगा ना वहां वहां से वो डिफ्रेंशिएट कर देगा और एक्स को एस को हटा देगा। अब यहां पे देखो क्या होगा, देखो दिस में से टी एच आई हटा दिया, उसके बाद यहाँ पे एस मिला था वहां पे कर दिया, उसके बाद फिर अ रैंडम टेक्स्ट अलग ही हो गया। तो जहां जहां पे देखो स्प्लिट के अंदर जो भी हम पास कर रहे हैं ना वो वहीं से टुकड़ा करेगा उसको। तो हमें अलग वर्ड चाहिए था तो हमने ब्लैंक स्पेस पास किया था। अगर हमने एस पास किया तो जहां जहां पे उसको एस मिल रहा था वहां वहां से उसने तोड़ दिया उसको, और जिस चीज को हम मेंशन करेंगे उसको हटा भी देगा, ठीक है। तो देखना यहाँ पे कहीं भी एस नहीं है, ठीक है, बस जहां जहां पे उसको एस मिला वहां वहां से उसने वर्ड तोड़ दिया, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोग किसी भी टेक्स्ट को ब्रेक करके वर्ड्स में स्टोर कर सकते हैं। अच्छा, अब यहाँ पे आता है उल्टा कि मान लो हमारे पास एक array है, ठीक है, जैसे अभी मैं इसको कमेंट कर देता हूं और इसको ओपन कर लेते हैं बुक को। मान लो हमारे पास एक array है और इसको मैं जोड़ना चाहता हूं एक सेंटेंस के जैसा, तो उसको कैसे जोड़ूंगा? तो वहां पे हमारे पास एक फंक्शन आता है जिसको बोलते हैं ज्वाइन, ठीक है। तो बस इतना लिखना है, ज्वाइन लिखना है, और यहाँ पे फिर हमें बताना है कि ज्वाइन कैसे करना है, इसके बीच में मैथ और फिजिक्स के बीच में क्या देना है। तो मैं एक सेंटेंस के जैसा कर रहा हूं तो मैं एक स्पेस दे देता हूं, ठीक है। तो अब देखो कि ये स्पेस इन सबके बीच में एक एक स्पेस आ जाएगा और एक हमारे पास टेक्स्ट मिल जाएगा। अब देखो, अब मैं अगर इसको रिफ्रेश करता हूं तो ये एक स्ट्रिंग मिलेगा, टेक्स्ट इज नॉट डिफाइंड, कहाँ पे है, ओके यहाँ पे देखो, यहाँ पे हमने टेक्स्ट लिखा था, हमें array का नाम लिखना था, ये बुक लिखना था, ठीक है। तो हम यहाँ पे लिख देते हैं बुक, कि बुक को ज्वाइन करो और उसके सारे एलिमेंट के बीच में स्पेस डाल देना। तो देखो अब मैं अगर यहाँ पे रिफ्रेश करता हूँ तो हमारे पास math, physics, bio, computer science आ गया और सबके बीच में स्पेस आ गया। अब देखो हम इसको स्पेस के जगह पे अगर डैश से करें तो क्या होगा, तो यहाँ पे डैश डाल दिया हमने। अब देखो क्या होगा, math, physics, bio, computer science के बीच बीच में डैश डैश आ जाएगा। अब ये देखो आ गया। तो इस तरीके से हम लोग जोड़ सकते हैं एक array को और एक टेक्स्ट को तोड़ सकते हैं एक array में, ठीक है। तो ये था स्प्लिट और ज्वाइन।
अब हम लोग जो नेक्स्ट देखने वाले हैं वो देखने वाले हैं कि दो array या दो से ज़्यादा array को जोड़ते कैसे हैं। जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे एक और array लेते हैं, बुक टू, बुक टू, ठीक है, और array बनाने के लिए स्क्वायर ब्रैकेट और यहाँ पे सेमीकॉलन क्लोज। अब यहाँ पे हम लोग दो बुक और ऐड कर देते हैं, जिसमें एक होगा, एक काम करते हैं लैंग्वेजेस कर लेते हैं हिंदी और English, G L I S H, ठीक है। तो अब मैं चाहता हूं कि इन दो को जोड़ दूं और एक नया array बना दूं जोड़कर, तो वो कैसे करेंगे? तो उसके लिए हमारे पास एक फंक्शन आता है कॉनकैट नाम का, ये याद होगा स्ट्रिंग पे भी यूज किया था आपको, ठीक है। तो मैं बार बार रिमाइंड इसलिए करा रहा हूं तो आपको, ताकि आपको याद रहे कि स्ट्रिंग क्या है, कैरेक्टर्स का एक array है, ठीक है। तो यहां पे हम लोग लिखते हैं let new book, new book equal to, अब हमें ऐड करना है तो हमें जो आगे रखना है वो है बुक, ठीक है, कि पहले math physics bio computer science है, तो हम लोग पहले लिखेंगे बुक, उसके बाद लिखेंगे डॉट, और उसके बाद हम लोग फंक्शन यूज करेंगे कॉन कैट। अब फंक्शन है तो हमें पैरेंथेसिस ओपन और क्लोज करना है और सेमीकॉलन लगा देना है। और उसके बाद अब यहाँ पे हम लोग मेंशन करेंगे कि किस array को करना है, हमें बुक टू को करना है कॉन्कैटिनेट। अब मैं इसको कर लेता हूँ सेव। अब यहाँ पे मैं ये जो नया array बना है न्यू बुक, उसको हम लोग कंसोल डॉट लॉग करवा लेते हैं देखने के लिए कि इसमें क्या आया है। अब देखो, अब मैं यहाँ पे रिफ्रेश करूंगा तो क्या आ गया, अब छह एलिमेंट हो गया, math physics bio computer science Hindi English. तो इस तरीके से आपको समझ में आ गया होगा किस तरीके से हम लोग मल्टीपल array को वो कर सकते हैं, कॉन्कैटिनेट कर सकते हैं, जोड़ सकते हैं। अब आप कहोगे कि तीन रहता तो क्या करते, तो मैंने आपको स्ट्रिंग में भी बताया था कि कॉमा देके यहाँ पे पास कर दो। अब देखो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, फटाफट एक और array बना देता हूँ, थ्री बुक थ्री, और यहाँ पे कर देता हूँ कुछ और भी ऐड कर देता हूँ। तो यहाँ पे हम लोग ऐड कर देते हैं पंजाबी और यहाँ पे उर्दू, ठीक है, पंजाबी उर्दू ऐड कर दिया। अब देखो, अब मैं और ऐड करूंगा। अब देखो, अब यहाँ पे तीन मुझे ऐड करना है, तो मैं यहाँ पे कॉमा देता हूँ और टाइप करता हूँ बुक थ्री। अब देखो यहाँ पे जिस ऑर्डर में दिया उसी ऑर्डर में कॉन्कैटिनेट होगा। बुक वन के बाद बुक टू आएगा, फिर बुक थ्री आएगा। अगर मुझे बुक थ्री पहले करना था तो मुझे बुक थ्री पहले लिखना था। अब देखो अब क्या होगा, अब यहाँ पे पंजाबी उर्दू भी आ गया। तो समझ में आ गया आपको मल्टीपल array को कॉन्कैटिनेट जोड़ते कैसे हैं। अब हम लोग जो नेक्स्ट देखने वाले हैं वो है मल्टी डायमेंशनल array. तो देखो अभी तक क्या हो रहा था कि जो array था, array के अंदर हम क्या स्टोर करते थे। अच्छा रुको, इसको मैं क्लीन कर देता हूं ताकि आप लोगों को बेहतर समझ में आएगा। मैं इसको क्लीन कर देता हूं, ये देखो, ठीक है, मैं इसको क्लीन कर दिया। अब यहाँ पे अभी क्या हो रहा है कि एक बुक स्टोर किया है हमने, एक नॉर्मल array बनाया है, ठीक है, सिंगल डायमेंशनल array कह लो या सिंपली array कह लो। तो इसके अंदर array के अंदर हम लोग क्या करते हैं कि एक एक एलिमेंट स्टोर करवाते हैं, ठीक है, एक एक वेरिएबल समझ लो स्टोर करवा रहे हैं।
अब मेरे पास एक जरूरत ऐसा आता है कि भाई array के अंदर array स्टोर करना है, ठीक है, तो उसको हम लोग कहते हैं मल्टी डायमेंशनल array. Array के अंदर जब हम लोग array स्टोर करेंगे तो उसको बोलेंगे मल्टी डायमेंशनल array. अब आप बोलोगे कि ऐसा जरूरत ही कब पड़ेगा, तो मैं अभी आपको एक एग्जांपल दे देता हूं। मान लो अभी हमने एक नॉर्मल सा array बनाया बुक, जिसमें सिर्फ बुक का नाम लिखा है। अब मान लो हमारे पास एक ऐसा जरूरत पड़े कि आपको बुक का नाम भी चाहिए और उसके साथ साथ उसमें कितना पेजेस है वो भी चाहिए, नंबर ऑफ पेजेस भी चाहिए, तो आप क्या करोगे? अब हमें, हमारे पास एक बुक का एक और इंफॉर्मेशन है, तो हम लोग एक array के अंदर एक और array बना सकते हैं, ठीक है। तो array का array बनाना, तो अब वो कैसे बनाएंगे वो देखो। तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, बुक भी रहने देता हूँ, ठीक है। तो इसको अब मैं यहाँ पे दूसरे नाम से कर देता हूँ, मान लो कर देता हूँ कि बुक्स कर देता हूँ, ठीक है, बुक विद पेज कर देता हूँ। चलो मीनिंगफुल नाम होना चाहिए, ये आपको भी आदत पड़ जाना चाहिए कि आप जो कोई भी वेरिएबल या array का नाम बनाते हो तो उसको मीनिंगफुल नाम दो ताकि देखते के साथ पता चले, ठीक है। तो मैं यहाँ पे कर देता हूँ pages, book with pages equal to करते हैं। Array बनाने का पहला चीज मैंने आपको क्या बताया था कि स्क्वायर ब्रैकेट ओपन और क्लोज करो, आपका हो गया, ठीक है। जब आप कोई भी फंक्शन यूज करोगे तो पैरेंथेसिस यूज करते हो, और जब आप स्क्वायर ब्रैकेट यूज करते हो तो वो array बन जाता है। तो अभी हमारा क्या हो गया, एक सिंगल array बन गया, ठीक है। अब मुझे इसमें array स्टोर करना है, तो मैं क्या करूंगा कि इसके अंदर एक array स्टोर करना है। तो हम लोग क्या करते हैं, अब नॉर्मल क्या करते थे, देखो ऊपर क्या करते थे हम लोग, कॉमा डाल डाल के सीधा एलिमेंट डालते थे। अभी यहाँ पे भी कॉमा से ही सेपरेट करेंगे, बट यहाँ पे array डालेंगे। तो array के अंदर array बनाना है तो हमें क्या करना है, एक और स्क्वायर ब्रैकेट ओपन और क्लोज करना है। तो ये array के अंदर array बन गया। अब यहाँ पे हम लोग सेम वही काम करते हैं, मैथ लिखते हैं, ठीक है, मैथ लिखा। अब array के अंदर तो एलिमेंट दोगे ना, तो मैथ लिखा और दूसरा एलिमेंट क्या है, मैथ में कितने पेज है वो बताना है। तो मान लो 300 पेज है, तो मैंने यहाँ लिख दिया 300 पेज। अब हमें एक और array बनाना है, तो हम लोग कॉमा देंगे और फिर एक स्क्वायर ब्रैकेट क्लोज और ओपन करेंगे और उसके अंदर फिर से लिख देंगे क्या, फिजिक्स। अब फिजिक्स के अंदर कितने पेज है वो देना है, तो कॉमा देकर हम लोग फिर से इसके अंदर पेज जो 500 है वो लिख देंगे। फिर एक और array बनाना है तो क्या करेंगे, फिर से यहाँ पे हम लोग कॉमा देंगे और एक स्क्वायर ब्रैकेट ओपन क्लोज करेंगे और वहां पे फिर से हम लोग क्या लिखते हैं, बायो, और फिर कॉमा डालते हैं और सॉरी यहाँ पे कॉमा डालते हैं और उसके बाद फिर से हम इसका पेज नंबर डालते हैं कितना, 400। तो अब आप देखोगे कि एक array के अंदर हमारे पास तीन array है, ठीक है। ये देखो, अगर इसको अच्छे से अगर आपको देखना है ना, तो मैं तो एक काम करता हूँ, देखो स्क्वायर ब्रैकेट से अच्छे से मल्टी डायमेंशनल array को लिखने का तरीका क्या होता है कि जो पहला स्क्वायर ब्रैकेट है उसके बाद एक आप मतलब एंटर कर दो तो नेक्स्ट लाइन में आ जाएगा। फिर हर एक लाइन में एक एक array रखो, ये देखो ठीक है, फिर लास्ट वाले को आप ऐसे कर सकते हो। तो अब देखो ये देखने में अब अच्छा लगने लग गया, समझ में आने लग गया। अभी हमने क्या किया, जो पहला स्क्वायर ब्रैकेट था वो array का array बनाने के लिए, उसके बाद उसके अंदर हमने एलिमेंट ना बना के हमने एक array बनाया है और फिर जो सेकंड array बनाया है उसके अंदर हम लोग दो एलिमेंट दे देते हैं। तो अब आप, आप कंपेयर करो नॉर्मल array और array ऑफ array, मतलब मल्टी डायमेंशनल array. ठीक है, आप इसको कितना भी डीपली ले जा सकते हो। यहाँ पे 300 के जगह पे यहाँ पे फिर से आप एक array दे सकते थे, ठीक है, ऐसे करके। तो ये आप पे डिपेंड करता है कि आप इसको कितना मल्टी डायमेंशनल बनाना चाहते हो। अब मैं इसको आपको बस ये बता देता हूं कि किस तरीके से आप एक्सेस करोगे और अपडेट भी वैसे ही करते हो। तो एक्सेस करने का इसमें भी तरीका सेम होता है। पहले आप हर एक array को आप आपके पास, सॉरी यहाँ पे 300 को मैं array के अंदर मैंने डाल दिया, इसको नॉर्मल करते हैं पहले। हम्म, तो देखो अब जो पहला array है उसको असाइन क्या हुआ 0, दूसरा array क्या हुआ असाइन 1, और जो तीसरा array है उसको असाइन हुआ नंबर 2। ठीक है, अब यहां पे फिर इस array का अलग नंबरिंग है, मैथ को असाइन हुआ 0 और इसको असाइन हुआ 1। ठीक है, कुछ इस तरीके से। देखो अभी एरर आएगा, मैंने बस लिखा आपको समझाने के लिए कि हर array को फिर पहले 0 1 2 असाइन हुआ, उसके अंदर के एलिमेंट को अपना 0 1 2 असाइन हुआ। यहाँ पे सबको देखो ऐसे ही असाइन हो रहा होगा। देखो मैं अभी लिख देता हूं, बाद में हटा दूंगा ताकि आपको दिख सके कि क्या हम लोग को मिलने वाला है। देखो कुछ इस तरीके से नंबरिंग होता है। तो जब हम लोग एक्सेस कर रहे हैं, मान लो मुझे अभी फिजिक्स को एक्सेस करना है, तो मैं क्या कैसे लिखूंगा, यहाँ पे मैं लिखूंगा बुक विथ पेजेस और यहाँ पे स्क्वायर ब्रैकेट दिया। पहले स्क्वायर ब्रैकेट में हमें बताना है कि कौन सा array, तो array नंबर 1, तो array नंबर 1, 1 नंबर का कौन सा एलिमेंट, तो 1 नंबर का हमें 0 एलिमेंट, तो फिर एक स्क्वायर ब्रैकेट लेना है और यहाँ पे डालना है 0, तो उससे हमें क्या आउटपुट आएगा, फिजिक्स। क्यों आएगा वो देखो, पहले जब आपने ऐसा लिखा तो इसका मतलब क्या, बुक विथ पेज, मतलब यहां पे गया इसका पहला एलिमेंट, तो इसका पहला एलिमेंट क्या है 0 1, तो इसका पहला एलिमेंट भी एक array था, ठीक है, इसका पहला एलिमेंट भी एक array है। तो अब हमें फिजिक्स आउटपुट करना है, तो पहला एलिमेंट का सॉरी जो फर्स्ट नंबर पोजीशन पे एलिमेंट है उसका जो जीरो नंबर, जीरो पोजीशन पे एलिमेंट है वो आउटपुट करो। तो अभी हमारे पास आउटपुट होगा फिजिक्स, बट अभी तो गड़बड़ हो जाएगा क्योंकि हमने सिंटेक्स चेंज कर दिया है ये सब लिख लिख के, तो मैं इस सबको हटा देता हूँ। ये मैंने समझाने के लिए आपको लिखा था कि क्या आउटपुट होगा। देखो हम्म, अब देखो, अब अगर मैं यहाँ पे सॉरी मैं काम करता हूँ, इसको कंसोल डॉट लॉग में डाल देते हैं, या एक काम करता हूँ ना, यहाँ पे मैं कर देता हूँ एक और वेरिएबल बना देते हैं, और क्या वेरिएबल बनाते हैं और यहाँ पे नाम रख देते हैं, चलो फेच लिख देते हैं कि हम कुछ फेच कर रहे हैं उसको स्टोर करना है, और कंसोल डॉट लॉग में फेच डाल देते हैं, फेच।
अब हम लोग देखते हैं कि क्या आउटपुट आता है हमारे पास। मैं रिफ्रेश करता हूँ, हमारे पास आ गया फिजिक्स, तो समझ में आ गया कैसे एक्सेस हुआ। अब मान लो कि मुझे ये पूरा array देखना था, तो मैं यहाँ पे दूसरा एलिमेंट नहीं दूंगा, मैं सिर्फ वन लिखूंगा। तो वन लिखते ही क्या हो गया, अब हमारे पास वन में जो array है वो पूरा का पूरा आउटपुट होगा, फिजिक्स और 500। ये देखो आ गया। अब अगर मान लो कि मुझे 500 एक्सेस करना था तो वन array का वन एलिमेंट, ठीक है, ये देखो आ गया। अब देखो, अब मैं यहाँ पे रिफ्रेश करूंगा तो क्या आएगा, 500 आ गया। इसी तरीके से मान लो मुझे बायो का 400 एक्सेस करना था, तो मैं क्या करूंगा कि कौन सा एलिमेंट है बायो array, सेकेंड एलिमेंट, ठीक है, तो सेकेंड एलिमेंट का हमें वन नंबर पोजीशन पे एक्सेस करना है, मतलब 400 एक्सेस होगा। ये देखो मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ, 400 आ गया। तो मुझे लगता है कि आपको समझ में आ गया होगा मल्टी डायमेंशनल array क्या होता है। array के अंदर array होता है और उसी तरीके से हो जाता है, नंबरिंग होना स्टार्ट हो जाता है। पहले जो पहला वाला array था उसको नंबरिंग मिलता है जीरो से, उसके बाद उसके अंदर वाले चीज़ों को भी एक नंबर मिलता है। तो अगर आप array के अंदर array बनाते हो, अगर यहाँ पे 300 के अंदर एक और array बना देते हो, ठीक है, और उसमें आप क्या करते हो 300 लिखते हो, तो इसको अगर आपको एक्सेस करना था तो आप कैसे करोगे, आप यहाँ पे लिखोगे जीरो एलिमेंट का, मान लो यहाँ पे ना मैं यहाँ पे ऐसे लिख देता हूँ, दो एलिमेंट यहाँ पे बना देते हैं, यहाँ पे बना देते हैं 500। तो अब देखो क्या हुआ, अब ये तीन array बन गया, array के अंदर array, उसके अंदर array. तो हमें मान लो एक्सेस करना है ये 500 को एक्सेस करना है, तो हम क्या करेंगे, पहले हमें जीरो array पे जाना है, मतलब ये वाला array, तो हमने जीरो डाला। उसके बाद पोजीशन नंबर वन array, मतलब ये, तो हमने ए वन डाला। अब हमें उसके अंदर पोजीशन नंबर वन पे जाना है, या चलो 300 एक्सेस करते हैं, तो पोजीशन नंबर जीरो पे जाना है। तो अब हम यहाँ पे एक और करली ब्रेसेस लगाएंगे और जीरो लिख देंगे। अब देखो हमारे पास क्या आउटपुट होगा, 300। मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ, 300 आ गया। अगर हम यहाँ पे 1 लिख देते तो हमारा 500 आ जाता। ये देखो, तो I hope अब आपको समझ में आ गया होगा कि मल्टी डायमेंशनल array कैसे बनाते हैं, कब बनाते हैं और क्यों यूज करते हैं। मान लो यहाँ पे मैथ का हमारे पास दो बुक था, एक में 300 पेज था, एक में 500 पेज था, तो हम लोग ऐसे स्टोर कर सकते हैं इंफॉर्मेशन को। तो ये सब सब जो है वो इंफॉर्मेशन स्टोर करने का तरीका है, ठीक है, ताकि आपको ज्यादा से ज्यादा वेरिएबल ना बनाना पड़े। अब जो नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे वो करेंगे लूप थ्रू एन array, ठीक है, कि एक array हमें मिला है, चलो इसको हटाते हैं फटाफट पहले, तब फिर समझ पाएंगे हम लोग बेटर। तो अब हम लोग क्या देखने वाले हैं कि एक array बुक है तो इसका हर एक एलिमेंट को हम प्रोग्रामिंग के थ्रू कैसे एक्सेस कर सकते हैं, कि पहले हम मैथ के साथ कुछ करें, उसके बाद फिजिक्स के साथ कुछ करें, उसके बाद बायो के साथ करें, उसके बाद कंप्यूटर साइंस के थ्रू करें, ठीक है। तो हमें मैनुअली ऐसे जाके ना लिखना पड़े कि बुक जीरो वन, ठीक है। तो हम प्रोग्रामिंग के थ्रू कैसे इसको पूरा का पूरा एक्सेस कर सकते हैं, इसके अंदर जितना भी एलिमेंट होगा उसको एक्सेस कर सकते हैं। तो देखो आपको पता होगा कि हमने पहले लूप बताया था, तो अब यहाँ पे हम लोग काम लेंगे लूप का।
तो लूप क्या यूज करेंगे, फॉर लूप यूज करेंगे। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ फॉर, पैरेंथेसिस ऑन करते हैं और उसके बाद करली ब्रेसेस ओपन और क्लोज कर देते हैं। ये हो गया फॉर लूप। इसके अंदर हम लोग क्या करते हैं कि कंसोल डॉट लॉग लगाते हैं, ठीक है, क्योंकि हम ले आउट, हम अभी यहाँ पे हम लोग आउटपुट ही कर रहे हैं। आप यहाँ पे कंडीशन वगैरह लिख सकते हो ना कि इफ अगर मैथ हो तो ये काम करो, फिजिक्स हो ये काम करो, मतलब आप ढूंढ सर्चिंग के लिए भी यूज कर सकते हो, ठीक है, किसी भी चीज के लिए आप यूज कर सकते हो। तो अभी हम लोग सिर्फ इतना जानते हैं कि किस तरीके से हम लोग ऑटोमेटिक सारे एलिमेंट को एक्सेस कर पाएंगे। तो उसके लिए आप देखो यहाँ पे मैं अभी कंसोल डॉट लॉग को ब्लैंक कर देता हूँ। अब देखो फॉर का पहला कंडीशन क्या होता है कि स्टार्ट कहाँ से करना है वो बताना है। तो देखो हमें तो पता है कि बुक बुक जो array है वो स्टार्ट कहाँ से होगा, उसका एक एलिमेंट को क्या मिलता है, जीरो मिलता है, और इसको क्या मिलता है, वन मिलता है। तो हम स्टार्ट करते हैं I इक्वल टू जीरो से, ठीक है, ताकि हमें हेल्प मिल जाए। उसके बाद हमारा दूसरा कंडीशन क्या है कि आई कहाँ तक जाएगा, मतलब आई को खत्म कहाँ पे करना है। तो हमें एक चीज पता है नहीं है, देखो अभी हमें दिख रहा है ना कि बुक में चार एलिमेंट है, अब हम काउंट करेंगे तब तो, अगर बहुत बड़ा array हो तो हम काउंट करें नहीं, तो हमें लेंथ कैसे पता चलेगा कि कहाँ तक जाना है। तो हमें क्या करना है, लेंथ पता करने के लिए हमारे पास क्या था, एक फंक्शन था। तो हम लोग एक फटाफट एक वेरिएबल बनाते हैं लेंथ, सॉरी फंक्शन नहीं था, उसको प्रॉपर्टी बोलते हैं, जी टी एच। अब प्रॉपर्टी क्या होता है ये सब मैं ऑब्जेक्ट पे आऊंगा तो बता दूंगा आपको, ठीक है। तो अभी इसीलिए मैं ज़्यादा गौर आपको नहीं करवा रहा हूँ इन चीज़ों पे। तो अभी आप बस सिंटेक्स देखते जाओ, जब ऑब्जेक्ट पे आऊंगा तो आपको प्रॉपर्टीज भी पता चल जाएगा और सब फंक्शन पे आऊंगा तो फंक्शन क्या होता है ये भी पता चल जाएगा। तो अभी हम लोग ये जो वेरिएबल बनाया ना लेंथ, इसमें हम लोग स्टोर करेंगे कि इस array का कितना लेंथ है, ठीक है, क्योंकि फॉर लूप का दूसरा कंडीशन क्या होता है कि कितने देर तक फॉर लूप चलाना है, कितनी बार फॉर लूप चलाना है। तो हम सीधी सी बात जानते हैं कि जितना एलिमेंट है उतने बार फॉर लूप चला दो। तो उसी तरीके से हम लोग यहाँ पे एलिमेंट को फाइंड करते हैं कि क्या है, लेंथ क्या है। तो लेंथ कैसे फाइंड करते हैं, हम लोग array का नाम देते हैं और यहाँ पे सिर्फ इतना लिखते हैं लेंथ, ठीक है। अब जब इतना हमने लिख दिया तो इस लेंथ के अंदर या यहाँ पे क्या कर देते हैं, बुक लेंथ कर देते हैं, बुक लेंथ। तो जो बुक लेंथ है उसके अंदर हमारे पास बुक का लेंथ आ गया कि इस array में कितना एलिमेंट है ये आ गया। तो हम इस वेरिएबल को यहां पे यूज कर लेते हैं कि i is less than book length, क्योंकि हमने जीरो से स्टार्ट किया तो देखो बुक लेंथ के में स्टोर क्या होगा फोर, बट हमारा एलिमेंट कहां तक जाता है थ्री तक। क्यों? क्योंकि जीरो से स्टार्ट होता है। तो हमने यहाँ पे कितना अच्छे तरीके से यूज किया कि स्टार्ट जीरो से किया, लेकिन इसको रन कब तक कर रहे हैं, मात्र थ्री तक, क्योंकि लेस देन का साइन यूज किया है। यहाँ पे एक बात गौर से याद रखना, देखो यहाँ पे लेस देन का साइन यूज किया कि i is less than book length, book length four है तो लेस देन का मतलब क्या हुआ, थ्री तक चलेगा।
और यहाँ पे हम लोग फिर से इंक्रीमेंट कराते हैं I plus plus, sorry I plus plus. तो अब देखो क्या होगा कि पहले बार में हमें मैथ मिलेगा, दूसरे बार में फिजिक्स मिलेगा, तीसरे बार में बायो मिलेगा, चौथे बार में कंप्यूटर साइंस मिलेगा। अब चार बार एक्सेस हो चुका है तो जब बुक लेंथ फोर पे आएगा तो वो एग्जिट कर जाएगा। क्यों? क्योंकि जीरो से स्टार्ट हुआ था, तो जीरो से थ्री तक पहुंचने में हमें सारा एलिमेंट मिल चुका होगा। तो इस तरीके से हम लोग एक बुक को पूरे के पूरे आइटरेट करते हैं। अब चलो एक काम करते हैं, यहाँ पे आउटपुट पहले कुछ करवा लेते हैं, उसके बाद फिर से एक बार और रिवाइज करवाऊंगा कि मैं कैसे फॉर लूप काम करता है। तो मैं यहाँ पे क्या टिल्ट यूज कर रहा हूँ ताकि यहाँ पे टेम्पलेट लिटरल यूज कर सकूं। तो अब हम लोग यहाँ पे लिखते हैं element, E L E M E N T element, और यहाँ पे डॉलर का साइन देते हैं। ये टेम्पलेट लिटरल आपको याद होना चाहिए कि क्या है। अब यहाँ पे मैं आई लिख देता हूँ ताकि हमें पता चले कि नंबरिंग कौन सा चल रहा है, ये वाला वेरिएबल कि कौन सा एलिमेंट पे कौन सा पोजीशन है, ये हम लोग लिखना चाहते हैं। और यहाँ पे हम लोग लिखते हैं इज, और फिर से एक टेम्पलेट लिटरल बना देते हैं, और इसके अंदर अब की बार हम लोग डाल देते हैं कौन सा एलिमेंट है, बुक और आईथ एलिमेंट। देखो ऐसे किया। अब देखो अब हमारे पास क्या आता है कंसोल डॉट लॉग में, ये देख लेते हैं। यहाँ पे एक काम करता हूं मैं, स्पेशल कैरेक्टर यूज करते हैं न्यू लाइन का, ठीक है। अब मैं इसको रिफ्रेश करता हूं, ये देखो क्या आया, element zero is math, element one is physics, element two is bio, element three is computer science. तो देखा किस तरीके से हमने सबको एक्सेस कर लिया बारी बारी से, और सब में हमने एक सेंटेंस की तरह बना दिया, ठीक है। देखो बना दिया। अब फिर से इसको एक बार देखते हैं। तो देखो हुआ क्या कि हमने पहले लेंथ पता किया array का, उसके बाद एक फॉर लूप लगाया। फॉर लूप जीरो से स्टार्ट किया क्योंकि array जीरो से स्टार्ट होता है, और हमने तब तक चलाया जब तक उसका लेंथ है, मतलब चार बार चलाना है। तो जीरो से स्टार्ट हो रहा है तो हमें थ्री तक चलाना है, तो हमने यहाँ पे लेस देन का साइन यूज किया, लेस देन इक्वल टू का साइन यूज नहीं किया। ये बात गौर करने वाली बात है। फिर एक एक करके इंक्रीमेंट किया और यहाँ पे एलिमेंट को एक्सेस जैसे हम लोग नॉर्मल बुक के साथ करते हैं, आई का पहली बार में जीरो होगा, दूसरी बार में वन होगा, तीसरे बार में टू होगा, ऐसे होता चला, चला जाएगा, ठीक है। आई का इंक्रीमेंट होता चला जाएगा जैसे जैसे ये करेगा। तो इसीलिए हमारे पास यहाँ पे ये आउटपुट आया है कि जीरो वन टू थ्री, ठीक है। यहाँ पे देखो, यहाँ पे भी हमने आई दिया था एलिमेंट के बाद आई, तो उसी तरीके से आई जैसे जैसे बढ़ रहा है वैसे वैसे वो एक एक करके एक्सेस कर रहा है। तो ये एक तरीका होता है कि हम लोग array को एक्सेस कर सके एक एक एलिमेंट को। अब जो दूसरा तरीका होता है वो हमारे पास होता है एक फॉर ईच करके फंक्शन होता है उसको। तो अब मैं नेक्स्ट वो बताने जा रहा हूँ, ठीक है। बट उसके लिए हमें फंक्शन का कॉन्सेप्ट चाहिए होगा। फंक्शन मैं नेक्स्ट फंक्शन ही बताने वाला हूँ, तो इसमें आपको घबराने की जरूरत नहीं है। एक बार अभी आप फिलहाल के लिए देख लो, जब फंक्शन कंप्लीट हो जाएगा ना तो फिर से आके इसको देख लेना, ये वाला चीज आपको क्लियर हो जाएगा। अभी मैं बता देता हूँ इसलिए क्योंकि array के साथ array का पूरा चीज हो जाए तो अच्छा रहेगा। वैसे तो आप इसको भी यूज कर सकते हो, बट अब मैं आपको बताता हूँ कि फॉर ईच कैसे यूज करते हैं।
तो फॉर ईच को बताने से पहले मैं इसको क्या करता हूँ, पूरे को कमेंट कर देता हूँ। कमेंट मैं इसलिए कर रहा हूँ ताकि जब फॉर ईच से बताऊँ तो आप कंपेयर कर सको कि फॉर ईच में क्या एक्स्ट्रा नहीं हुआ था। ठीक है, फॉर ईच में क्या एक्स्ट्रा नहीं करना पड़ा और दो तरीका क्यों है। तो देखो फॉर ईच को जानने के लिए हमें हमें क्या लिखना पड़ेगा, हमें बस दो काम करना है। पहले तो एक फॉर ईच का फंक्शन यूज करना है और दूसरा एक नया फंक्शन बनाना पड़ेगा। ठीक है, तो देखो, तो हमें पहले क्या बोलना है कि कौन सा Array को हमें एक एक एलिमेंट को एक्सेस करना है, बुक को। तो हम लोग लिख देते हैं बुक। और फंक्शन यूज करने के लिए क्या करते हैं, डॉट यूज करते हैं। डॉट यूज किया, अब हम लोग लिखते हैं फॉर ईच। फॉर ईच लिखा, ये फंक्शन है तो पैरेंथेसिस या ब्रैकेट जो भी बोल लो वो बंद और क्लोज हो जाएगा, और यहाँ सेमीकोलन, ये हो गया। अब इसके अंदर हम लोग पास करते हैं कि एक्सेस हो तो रहा, एक फंक्शन का नाम देना है हमें। तो मान लो यहाँ पे हम लोग कोई भी फंक्शन का नाम देते हैं, मान लो फंक्शन का नाम दे देते हैं माई एफ यू, ठीक है, ये एक नाम है माई एफ यू, यहाँ पे पास किया, ये एक फंक्शन का नाम है। तो जब हमने फंक्शन का नाम दिया तो एक फंक्शन बनाना भी तो पड़ेगा। तो देखो फंक्शन बनाते कैसे हम लोग, यहाँ पे लिखते हैं फंक्शन, ये मैं नेक्स्ट आपको डिटेल में बताने वाला हूँ। हम लोग फंक्शन बनाते हैं कैसे, फंक्शन लिखते हैं और यहाँ पे लिखते हैं M Y F U parenthesis open close और फिर करली ब्रेसेस ओपन क्लोज। तो ये हमारा बन गया फंक्शन। तो यही इसी का नाम हमने, ये जो फंक्शन बनाया है इसी को यहाँ पे पास किया है। और यहाँ पे हम लोग क्या पास करते हैं, यहाँ पे एक पैरामीटर लिखते हैं जिसका मान लो अभी हम लोग यहाँ पे नाम लिख लेते हैं वैल्यू, एक पैरामीटर पास कर दिया है वैल्यू नाम का। और अब इसको हम लोग यहाँ पे यूज कर लेंगे इस वैल्यू को। तो इस वैल्यू में क्या होगा ना कि एक एक करके बुक सारा का सारा आ जाएगा। तो अगर मैं कंसोल डॉट लॉग करता हूँ, कंसोल डॉट लॉग, और यहाँ पे क्या करता हूँ, वैल्यू प्रिंट करता हूँ, V A L U E value. तो अब देखो क्या प्रिंट होगा, ठीक है, math, physics, bio, computer science, एक एक करके हमने सबको एक्सेस कर लिया ना। देखो सेम वही काम। अब, अब यहाँ पे आप कंपेयर करो, यहाँ और यहाँ से फर्क क्या पड़ा कि हमें ज्यादा का ज्यादा ये सब कंडीशन नहीं लिखना पड़ा, लूप नहीं लिखना पड़ा, हमें Array का लेंथ जानने की जरूरत नहीं पड़ा। इसमें और इसमें फर्क क्या पड़ा कि हमने लेंथ नहीं जाना, एक लूप नहीं चलाया है, हमने डायरेक्ट एक फंक्शन यूज किया फॉर ईच और उसमें एक और फंक्शन का नाम पास किया और उस फंक्शन को यहाँ पे डिफाइन किया। फंक्शन को कैसे डिफाइन करते हैं आगे मैं बताने वाला हूँ डिटेल में, तो टेंशन मत लो। अब उसके बाद जब सीख लोगे ना कि कैसे फंक्शन बनाते हैं तो आके एक बार देख लेना, समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पे सिंपल सी बात है, हम फंक्शन लिखते हैं, फंक्शन का नाम देते हैं, वैल्यू देते हैं, और जो भी ये हमने यहाँ पे वेरिएबल दिया है उसी वेरिएबल में वो एक एक करके मैथ आ जाएगा, फिजिक्स आ जाएगा, बायो आ जाएगा, कंप्यूटर साइंस आ जाएगा। तो मैंने वही किया है, मैंने वैल्यू को आउटपुट करा दिया। अब वैल्यू में एक एक करके मैथ आ गया, फिजिक्स आ गया, बायो आ गया, कंप्यूटर साइंस आ गया और यहाँ पे आउटपुट आ गया। तो इस तरीके से हम लोग, दो तरीका होता है हमें आइट्रेट करने का। आइट्रेट करने का मतलब क्या होता है? आइट्रेट करने का मतलब होता है एक एक एलिमेंट को एक्सेस करने का, ठीक है। तो इस तरीके से या तो आप फॉर लूप से कर लो या इससे कर लो, बात तो बराबर ही है, पर फॉर ईच से कर लो क्योंकि लेंथ जानने की जरूरत नहीं पड़ता है इसमें।